नमस्कार दोस्तों, मैं Vijay Kasana digital free Shiksha के YouTube Channel पर आपका स्वागत करता हूं। दोस्तों, हरियाणा में DC Rate भर्तियों को लेकर बड़ी खबर आ रही है। ग्रुप सी और ग्रुप डी के पदों के ऊपर जो DC Rate कर्मचारी लगे हुए हैं या भविष्य में लगने वाले हैं, उन सभी के लिए बड़ी खबर है इस वीडियो में। अगर आप ये ज़्यादा जानकारी चाहते हैं तो वीडियो अंत तक ज़रूर देखें और अगर आप पहली बार हमारे चैनल पर विजिट कर रहे हैं या पहली बार हमारा वीडियो देख रहे हैं और आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ में बेल आइकन को भी दबा लें, क्योंकि साथियों हमारे चैनल पर हरियाणा की सभी प्रकार की भर्तियों से रिलेटेड जानकारी रेगुलर और सबसे पहले प्रोवाइड करवाई जाती है। चलिए आप देख लेते हैं हरियाणा DC Rate भर्तियों को लेकर क्या बड़ी खबर आई है, विस्तार से इस खबर को देख लेते हैं। हरियाणा में कच्चे कर्मचारियों को ठेकेदारों के चंगुल से निकालने की प्रक्रिया शुरू हो गई है। हाल ही में अस्तित्व में आए हरियाणा कौशल रोजगार निगम ने मोर्चा संभालते हुए सभी सरकारी महकमों, बोर्ड निगमों, सरकारी कंपनियों व स्वायत्त संस्थानों में अनुबंध आधार पर भरे जाने वाले ग्रुप सी और ग्रुप डी के पदों की तमाम जानकारी तलब की है। यानी कि जो पद भरे जाते हैं उनकी सारी जानकारी प्रोवाइड करने करवाने के लिए सरकारी महकमों, बोर्ड निगमों और कंपनियों को नोटिस जारी कर दिया है। निगम की मुख्य कार्यकारी अधिकारी शरणदीप कौर बराड़ ने सभी विभागाध्यक्षों, मंडलायुक्त, बोर्ड निगमों व सरकारी संस्थाओं के प्रबंध निदेशक और प्रशासक, विश्वविद्यालय के रजिस्ट्रार और उपायुक्तों से बिंदुवार ब्यौरा मांगा है। यानी कि सारी डिटेल मांगी गई है। इसमें कर्मचारियों को नियुक्त करने वाली एजेंसी के नाम के साथ साथ संगठन में आउटसोर्सिंग पॉलिसी के पार्ट वन और पार्ट टू के तहत लगे अनुबंधित कर्मचारियों, किसी भी पॉलिसी में नहीं आने वाले कच्चे कर्मचारियों, यानी कि जो कर्मचारी पार्ट वन और पार्ट टू के तहत नहीं आता उन कच्चे कर्मचारियों की डिटेल भी मांगी गई है। उन्हें कार्यभार की जानकारी, यानी कि उनका क्या कार्य रहता है वो सारी जानकारी आपको प्रोवाइड करवानी है। सभी महकमों के डीडीओ को 20 सितंबर तक पूरा ब्यौरा निगम को देना होगा। जी हाँ साथियों, ज़्यादा दिन का समय भी नहीं दिया गया है, 20 सितंबर तक ये सारी डिटेल प्रोवाइड करवानी है। इसके अलावा निदेशालय और मुख्यालय स्तर पर नोडल अधिकारी नियुक्त करने की हिदायत दी गई है। यानी कि निदेशालय और मुख्यालय स्तर पर नोडल अधिकारी को नियुक्त किया जाएगा। प्रदेश में ठेकेदारों द्वारा अनुबंध आधार पर भर्तियों में युवाओं से वसूली की शिकायतें आम हैं। और ये सारा प्रोसेस हरियाणा सरकार के द्वारा क्यों किया गया है, ये जो नया निगम बनाया गया है ये इसीलिए बनाया गया है साथियों कि जो DC Rate पर भर्तियां होती हैं इनमें युवाओं से वसूली की शिकायतें भी आ रही हैं और इसके अलावा वेतन नहीं देने, पीएफ में धांधली, अधिक पैसों की कटौती के अलावा मनमर्जी से कर्मचारियों को नौकरी से हटाने वाला मुद्दा कर्मचारी संगठन उठाते रहते हैं। ठेकेदारों द्वारा आरक्षण नीति का पालन भी नहीं किया जा रहा है। इन्हीं सब शिकायतों को ख़त्म करने के लिए हरियाणा कौशल रोजगार निगम बनाया गया है, जो कौशल विकास एवं औद्योगिक प्रशिक्षण विभाग के अधीन काम करेगा। सभी सरकारी संगठनों को कुशल, अर्धकुशल व अन्य मानव शक्ति की मांग इस निगम को भेजनी होगी। यानी कि जो भी डिपार्टमेंट कच्चे कर्मचारी लगाना चाहता है वो अपनी मांग है वो इन डिपार्टमेंटों को भेजेगा, क्योंकि जो पक्के या रेगुलर कर्मचारी लगते हैं वो तो एच एस एस सी या एच पी एस सी के द्वारा लगाए जाते हैं। ये निगम इन अनुबंध आधार पर जो भर्तियां होती हैं उन्हीं की निगरानी रखेगा। निगम आवश्यक योग्यता व अनुभव के आधार पर युवाओं का चयन कर बोर्ड निगमों की ज़रूरत पूरी करेगा। रोजगार की तलाश करने वाले उम्मीदवारों का ऑनलाइन रजिस्टर तैयार होगा, यानी कि ऑनलाइन डाटा तैयार किया जाएगा। निगम द्वारा ऐसे युवकों को आवश्यक प्रशिक्षण भी दिया जाएगा, यानी कि जो उनको आवश्यक है वो प्रशिक्षण भी दिलाया जाएगा। ये निगम का ही काम रहेगा। इसके अलावा एक और बदलाव कर दिया गया है, जैसे रेगुलर कर्मचारियों के लिए जो ट्रांसफ़र हैं वो ऑनलाइन हो रहे हैं, अब अनुबंधित कर्मचारियों के भी होंगे ऑनलाइन तबादले। प्रदेश में 80 कर्मचारियों से अधिक संख्या वाले सभी महकमों में पक्के कर्मचारियों की तर्ज पर अब कच्चे कर्मचारियों के भी ऑनलाइन तबादले होंगे। यह पहली बार जब कच्चे कर्मचारियों के तबादले के लिए ऑनलाइन ट्रांसफ़र पॉलिसी लागू की गई है, पहला पहली बार हो रहा है साथियों। आउटसोर्सिंग पॉलिसी पार्ट दो के तहत लगे अनुबंधित कर्मचारी इसके दायरे में आएंगे। प्रदेश के कई सरकारी विभागों, निगमों में, बोर्डों में आउटसोर्सिंग पॉलिसी के पार्ट दो के तहत अनुबंधित कर्मचारियों की संख्या हजारों में है। इसी को देखते हुए इन कर्मचारियों का ऑनलाइन तबादलों का निर्णय लिया गया है। इसके अलावा साथियों नई भर्ती की बात करें तो ये सारी जानकारी कौशल रोजगार निगम है इसके द्वारा मांगी जा रही है। 20 सितंबर तक ये जानकारी प्रोवाइड करवाई जाएगी डिपार्टमेंटों के द्वारा। और इसके बाद अगर पद खाली रहते हैं, क्योंकि खाली पदों के अनुसार ही और भर्ती की जाएगी, तो पुराने कर्मचारियों का ब्यौरा भी मांगा गया है और खाली पदों की जानकारी भी, यानी कि पूरी जानकारी इसमें मांगी गई है। ग्रुप सी और ग्रुप डी के पदों की अब जो भर्ती आने वाली है डीसी रेट पर, वो कौशल रोजगार निगम ही करेगा अनुबंध आधार पर जो भी नई भर्ती होंगी। अब जो पहले धांधली चलती थी ठेका ठेकेदारों के अनुरूप, वो नहीं चलेगी और ये अच्छा प्रयास है सरकार का। आपको कैसा लगा सरकार का एक कौशल रोजगार निगम वाला प्रयास, कमेंट करके ज़रूर बताएं। वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। वीडियो यहाँ तक देखने के लिए धन्यवाद। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।